आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न क्रोमियम की अधिकतम ज्ञात ऑक्सीकरण अवस्था है। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो जो क्रोमियम होता है जिसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? चौबीस। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा? यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा आर्गन, आखिरी गैस के टर्म में आर्गन तक का अठारह हो गया, फिर थ्री डी फाइव तेईस और फिर फोर एस वन यानी कि चौबीस। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, हमें पता है क्रोमियम जो है, ठीक है, कुल तीन ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है। ठीक है, एक हमारा छः, एक तीन और एक दो, ये तीन ऑक्सीकरण अवस्था हमारा क्रोमियम प्रदर्शित करता है। ठीक है, ऑक्सीकरण अवस्था या कह सकते हैं ऑक्सीकरण संख्या इतना दर्शाता है, तीन ऑक्सीकरण अवस्था। चलिए देखते हैं। तो देखिए अगर ये एक इलेक्ट्रॉन निकाल दे, पहले आप यहाँ ध्यान से समझेंगे, थ्री डी फाइव और फोर एस वन, ठीक है, तो फोर एस वन ये हमारा एस ऑर्बिटल बना दिया और यहाँ पर हमने डी ऑर्बिटल बना। आर्गन तक का तो हमें पता है कि हमारा पूरा अष्टक पूर्ण है। ठीक है, चलिए देखते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अभी एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर कुल एक दो तीन चार पाँच, तो एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ निकाला, ठीक, एक इलेक्ट्रॉन क्या किया है, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, ठीक, और यहाँ से दूसरा इलेक्ट्रॉन निकाला, दो, तीन इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे तीन, ठीक है, चार इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन निकालने पे आर्गन जो होगा ये हमारा क्या हो जाएगा, आर्गन तक का यानी कि ये स्थायी हो जाएगा। ठीक है, तो अधिकतम जो ऑक्सीकरण अवस्था होती है वो क्या हो जाती है, प्लस छह हो जाता है। ठीक है, जो कि यानी कि सी विकल्प जो होगा सही हो जाएगा। तो आपको दिख रहा है कि सबसे स्थायी जो है वो छह ऑक्सीकरण प्लस की है। ठीक है, क्योंकि प्लस छह पे क्या हो जा रहा है, ये आर्गन ही बच रहा है। ठीक, समझ गए, थैंक यू.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।